CAD CAM tutorial में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे scale कमांड क्या है। scale कमांड की मदद से हम अपने ओरिजिनल डायमेंशंस को 2 टाइम्स 3 टाइम्स छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो हम देखते हैं इसकी scale या डायमेंशन किस तरह चेंज करते हैं। तो इंसर्ट में जाइए, फीचर में जाइए, यहाँ scale कमांड है, ये देखिए, क्लिक कीजिए। अब यहाँ 3 टाइप के रेफरेंस पॉइंट सेलेक्ट होते हैं, scale about, centroid, origin point और कोऑर्डिनेट सिस्टम। पहले हम देखते हैं सेंट्रॉइड। सेंट्रॉइड में अब हमें इस डायमेंशन को 2 टाइम्स बड़ा करना है, तो यहाँ आप लिख दीजिए 2 टाइम्स scale फैक्टर में, सेलेक्ट कीजिए ओके। ये देखिए हमारी ज्योमेट्री जो है 2 टाइम्स बिगर हो गई, या हमारा डायमेंशन 2 टाइम्स बिगर हो गया प्रेजेंट डायमेंशन से। हम एक बार और देखते हैं सेकंड वन, फीचर scale. अब दूसरा है ओरिजिन पॉइंट। अब ये ओरिजिन पॉइंट के रेफरेंस से चलेगा। हम इसे 0.5 mm यानी हमारे ओरिजिनल डायमेंशन से हाफ बनाते हैं। सेलेक्ट कीजिए ओके। ये देखिए हमारे ओरिजिनल डायमेंशन से ये आधा डायमेंशन हो गया। अब तीसरा है कोऑर्डिनेट सिस्टम। उसके लिए हमें एक कोऑर्डिनेट डिफाइन करना होगा। हमने अपने पिछले लेक्चर में देखा था कोऑर्डिनेट किस तरह इंसर्ट करें। आप हमारी वेबसाइट, आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। प्लेन में जाइए, कोऑर्डिनेट सिस्टम। एक कोऑर्डिनेट कहाँ रखेंगे आप, इसे रेफरेंस पॉइंट बनाते हैं, फिर एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस जैसा आपको चाहिए, ओके। तो ये हमारा, ये देखिए, ये हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम रेडी हो गया। अब हमारी ज्योमेट्री जो है इसी कोऑर्डिनेट सिस्टम के अगेंस्ट छोटी या बड़ी या scale कर सकते हैं। इंसर्ट फीचर scale, हमने कोऑर्डिनेट सिस्टम यहाँ ऑलरेडी सेलेक्ट हो गया है। अब हमें इसे 2 टाइम्स बड़ा करना है, ओके। तो ये हमारी ज्योमेट्री जो है 2 टाइम्स बड़ी हो गई इस रेफरेंस पॉइंट के थ्रू, कोऑर्डिनेट सिस्टम के थ्रू। तो ये बहुत ही यूजफुल टूल है SolidWorks में। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा।